हेलो स्टूडेंट्स, अब हम न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे फार्मास्यूटिकल पैकेजिंग। तो फार्मास्यूटिकल पैकेजिंग हम किस लिए करते हैं, सबसे पहले तो हम वो पढ़ेंगे कि जो भी हम आ, मतलब मेडिकामेंट या जो भी हम ड्रग प्रिपरेशन करते हैं उसको हमें सेफ रखना बहुत ज़रूरी होता है। मतलब हम जो भी मेडिकामेंट या फिर कोई भी ड्रग हम प्रिपेयर कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, उसकी मैन्युफैक्चरिंग के बाद उसको सेफ रखना ज़रूरी होता है। अब इसकी स्टोरेज के लिए हम इसको पैक करते हैं। तो जो जो भी हम पैक करेंगे या जो भी हम मटेरियल यूज़ करेंगे पैकिंग के लिए, वो एक अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। तो हम उस पैकिंग मटेरियल के लिए भी एक अलग से स्टडी करेंगे कि हम कौन सा मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, उसके एडवांटेज क्या है, उसके डिसएडवांटेजेस क्या हैं, वो मटेरियल कैसे बना है, वो मटेरियल कैसे पैक पैक करने में यूज़ होगा और पैकिंग के बाद वो कैसे मतलब कि कैसे यूज़ करा जाता है पैकिंग के लिए और कौन सा मटेरियल अच्छी क्वालिटी का है, कौन सा अच्छी क्वालिटी का नहीं है, ये सब कुछ हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे वन बाय वन। तो फर्स्ट है कि जो भी हम ड्रग मैन्युफैक्चर कर रहे हैं उसकी मैन्युफैक्चरिंग के बाद उसकी सेफ स्टोरेज के लिए हमें पैकिंग करना एक अच्छी क्वालिटी के कंटेनर में बहुत ज़रूरी है, इसलिए हम ये चैप्टर पढ़ रहे हैं फार्मास्यूटिकल पैकेजिंग। अब हम इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे जो कि है, जो भी कंटेनर्स हैं वो यूज़ किए जाते हैं पैक करने के लिए ड्रग्स को, जो कि डायरेक्ट और not direct contact with drug. मतलब ये डेफिनेशन है पैकेजिंग की कि वो वाला मटेरियल जो कि यूज़ होता है ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग के बाद ड्रग को पैक करने के लिए यूज़ किया जाता है, जो कि ड्रग की कांटेक्ट में डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली या फिर not directly in contact with drug, उसे हम बोलेंगे फार्मास्यूटिकल पैकेजिंग। तो इसकी डेफिनेशन है कि वो आ, मतलब कंटेनर्स जो कि यूज़ किए जाते हैं पैकिंग करने के लिए, तो वो डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जैसे कि प्राइमरी और secondary packaging. Primary and secondary packaging. Primary packaging वो हो गया मटेरियल जो कि डायरेक्टली ड्रग के कांटेक्ट में आएगा, directly in contact with drug. और सेकेंडरी पैकेजिंग वो हो गया जो not directly contact with drug. मतलब जैसे कि एग्जाम्पल हम लेते हैं कि ये हमारी ड्रग है, ये मान लो सिरप है हमारा, ठीक है, तो हम इस सिरप को पैक करेंगे कंटेनर के अंदर। ये हमने बॉटल ली, ये ब्लैक कलर की बॉटल है जिसके अंदर हमने सिरप को पैक करा है। ये जो बॉटल है ये क्या है, ये प्राइमरी पैकेजिंग है, जो कि प्राइमरी पैकेजिंग क्या है, ये ड्रग के डायरेक्टली कांटेक्ट में है, ठीक है। ड्रग इससे डायरेक्टली कांटेक्ट कर रही है इस पैकेजिंग मटेरियल से, जो कि है कंटेनर। ये कंटेनर है जो कि डायरेक्टली कांटेक्ट में आएगा ड्रग के, इसको हम क्या बोलेंगे, प्राइमरी पैकेजिंग। अब हम इस कंटेनर को एक बॉक्स के अंदर पैक कर देते हैं और फिर बाद में इस कार्टून के अंदर, बड़े कार्टून के अंदर इस बहुत सारी बॉटल्स को पैक कर देते हैं। तो ये क्या है, ये है सेकेंडरी पैकेजिंग, जो कि ड्रग की कांटेक्ट में डायरेक्टली नहीं है।
ये डायरेक्टली ड्रग की कांटेक्ट में नहीं है, इसके अंदर और भी प्राइमरी पैकेजिंग है। तो ये जो सेकेंडरी पैकेजिंग है ये हमें ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का लेने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ये डायरेक्टली ड्रग के कांटेक्ट में नहीं आएगा। तो हमें जो प्राइमरी पैकेजिंग है जो डायरेक्टली ड्रग की कांटेक्ट में आ रही है, इसको हमें एक अच्छी क्वालिटी का लेने की ज़रूरत होती है क्योंकि ये ड्रग को सेफ रखने में मदद करती है। दूसरा, अगर हम अच्छी क्वालिटी का नहीं लेंगे तो ये ड्रग को ख़राब भी कर सकती है। इसलिए जो प्राइमरी पैकिंग मटीरियल है वो हमें एक अच्छी क्वालिटी का चूज़ करना पड़ता है। तो अब ये हो गया कंटेनर के बारे में। अब हम बात करेंगे क्लोज़र की। जो क्लोज़र हैं वो क्या होते हैं? क्लोज़र मीन जो कंटेनर का कैप हो गया उसे हम क्लोज़र बोलते हैं। तो ये जो क्लोज़र होते हैं ये ऐसे होने चाहिए कि हम इस इसको ईजिली ओपन कर सकें और बंद कर सकें कंटेनर को। मतलब कि अगर हम क्लोज़ करें तो वो अच्छे से बंद हो जाए, उसमें से कोई मटेरियल बाहर ना गिरे, और अगर हम इसको ओपन करें तो ये अच्छे से ईजिली ओपन भी हो सके कंटेनर से, जिसकी वजह से कोई ड्रग ख़राब ना हो। तो क्लोज़र जो होते हैं वो कैप होता है कंटेनर को बंद करने के लिए। तो डिफरेंट काइंड के मटेरियल यूज़ किए जाते हैं क्लोज़र बनाने के लिए, जैसे कि कोई भी मेटल हो गया या फिर रबर हो गया, डिफरेंट टाइप के जो मटेरियल यूज़ किए जाते हैं क्लोज़र बनाने के लिए अकॉर्डिंग टू यूज़। तो अब हम चलते हैं qualities of good container. Qualities of good container मतलब एक अच्छे कंटेनर की क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए वो हम पढ़ेंगे कि जो हम कंटेनर को चूज़ करेंगे तो उसको किन बेसिस पर चूज़ करेंगे, उनमें ऐसी क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए जो हमें चाहिए। तो सबसे पहला तो ये है कि जो भी कंटेनर हम यूज़ कर रहे हैं वो नॉन टॉक्सिक होना चाहिए। अगर टॉक्सिक होगा तो वो जो मेडिकामेंट या जो भी ड्रग है उस कंटेनर में हम डालेंगे तो वो भी टॉक्सिक हो जाएगी, हमारे यूज़ की नहीं रहेगी। सेकंड है नॉट रिएक्ट विद ड्रग, मतलब रिएक्ट ना करे ड्रग के साथ कैसे भी, केमिकली और फिजिकली, मतलब कोई भी केमिकल रिएक्शन ना करे ड्रग के साथ फिजिकली और केमिकली। नेक्स्ट is कि एलिगेंट होना चाहिए दिखने में। दिखने में मतलब जो कंटेनर है वो एलिगेंट होना चाहिए, अपीयरेंस में सुंदर होना चाहिए दिखने में। नेक्स्ट is मतलब ईजिली लेबल हो सके, तो उसके लिए हम हमें जो सरफेस है वो स्मूथ चाहिए। अगर स्मूथ सरफेस होगी तो ईजिली हम लेबल कर पाएंगे कंटेनर को, तो ईजिली लेबल होना चाहिए। मतलब हम जो भी ड्रग के लिए लेबल कर रहे हैं कंटेनर के ऊपर कि ये ड्रग जो कंटेनर के अंदर जो मटेरियल है, ड्रग है, ये किस लिए यूज़ हो रहा है, इसके अंदर क्या इंग्रेडिएंट्स हैं, ये इसकी आ, क्या स्टोरेज है, जो भी मतलब हम जो भी लेबलिंग कर रहे हैं वो ईजिली होनी चाहिए। मतलब ईजिली लेबलिंग के लिए हमें जो सरफेस है उस कंटेनर का स्मूथ चाहिए होता है। अगर वो बिल्कुल भी फ्रिक्शन वाला मटेरियल होगा या खुरदरा होगा, स्मूथ सरफेस नहीं होगा, तो उसके ऊपर लेबल मतलब एडिशन नहीं कर पाएगा, चिपक नहीं पाएगा। अगर स्मूथ सरफेस होगा तो लेबल ईजिली चिपक सकता है उसके ऊपर। तो ये जो मतलब कि हम यूज़ कर रहे हैं गुड क्वालिटीज़ कि वियर और टीयर के हिसाब से अच्छा होना चाहिए। ईजिली वियर एंड टीयर मतलब कि हम उसे कैसे भी हैंडल करें कंटेनर को तो वो ईजिली विथ स्टैंड होना चाहिए वियर एंड टीयर। मतलब कि एकदम से ऐसे ना हो कि हमने उसे हाथ में उठाया और वो टूट गया, या फिर हमने एक सरफेस से दूसरी सरफेस पे उसे ट्रांसफ़र किया तो वो ब्रेक हो गया। तो कंटेनर जो भी हम यूज़ कर रहे हैं वो विथ स्टैंड होना चाहिए वियर एंड टीयर के साथ, and withstand with temperature and pressure also. मतलब कि जो भी हम कंटेनर यूज़ कर रहे हैं वो इतनी अच्छी क्वालिटी का कंटेनर होना चाहिए कि वो जो भी कोई टेम्परेचर चेंज हो रहा है या कोई भी प्रेशर चेंज हो रहा है कंटेनर के एनवायरनमेंट में, हम जिस भी एनवायरनमेंट में टेम्परेचर जो भी हम टेम्परेचर पे उस कंटेनर को यूज़ कर रहे हैं या कहीं पे भी उसको स्टोर कर रहे हैं जहाँ का टेम्परेचर वेरी कर रहा है, एकदम से हाई हो रहा है, कम हो रहा है, तो वो टेम्परेचर चेंजेस या फिर प्रेशर चेंजेस की वजह से जो भी हम स्टोरेज किया है हमने कंटेनर का, वो टेम्परेचर या प्रेशर चेंजेस की वजह से ख़राब नहीं होना चाहिए। मतलब कि वो टेम्परेचर चेंजेस और प्रेशर चेंजेस के साथ वेरी करे, उसके साथ विथस्टैंड रहे, सही और सेफ रहे स्टोरेज। तो इसके साथ हम अब इसके बाद गुड क्वालिटीज़ के बाद अब हम कंटेनर्स के टाइप पढ़ेंगे कि जो भी हम कंटेनर सेलेक्ट कर रहे हैं उसको सेलेक्ट करने का क्राइटेरिया क्या है, उसकी क्वालिटीज़। तो हम इन क्वालिटीज़ के बेसिस पर इन जो कंटेनर्स है इसको यूज़ करेंगे। मतलब कि जो भी हम मान लो कि अगर हम ग्लास देखते हैं या प्लास्टिक देखते हैं तो हम उसको कैसे सेलेक्ट करेंगे कंटेनर्स को। मतलब हम प्लास्टिक के अंदर हमें ये सारी क्वालिटीज़ मिलनी चाहिए, ग्लास के अंदर हमें ये सारी क्वालिटीज़ मिलनी चाहिए, तो हम इन डिफरेंट टाइप की क्वालिटीज़ के ऊपर मतलब कि इनको सेलेक्ट करते हैं इन कंटेनर्स को। तो क्वालिटीज़ ऑफ गुड कंटेनर के बाद अब हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ कंटेनर, कितने टाइप के कंटेनर होते हैं। तो टाइप्स ऑफ कंटेनर में हमारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टाइप्स होते हैं कंटेनर के। तो फर्स्ट है single dose container, first is single dose container, second is multi dose container, third is light resistance container, fourth is well closed container, fifth is tightly closed container and sixth is air tight container, seventh is tamper evident container and last eighth is aerosol container. तो ये आपके एट टाइप के कंटेनर हैं जो हम वन बाय वन डिटेल में अभी पढ़ेंगे। First is single dose container, second is multi dose container and third is light resistance container, fourth is well closed container, fifth is tightly closed container and sixth is air tight container, seventh is tamper evident container and last eighth is aerosol container. अब हम इसको वन बाय वन पढ़ेंगे डिटेल में।
तो फर्स्ट है हमारा single dose container. First is single dose container. तो ये आपको नाम से ही पता लग रहा है, सिंगल डोज मीन्स कि इसमें यूनिट डोज रहेगी, सिर्फ वन डोज ही एक कंटेनर में पैक रहेगी, यूनिट डोज कंटेनर जिसे हम बोल सकते हैं कि जैसे कि इसका एग्जांपल है वाइल। ये जो वाइल है इसको हम यहाँ से ब्रेक करते हैं, जो पूरी की पूरी ग्लास की एक वाइल होती है इंजेक्शन के लिए, पेरेंटल प्रिपरेशन है ये। जैसे कि हम ऊपर से ये ग्लास को ब्रेक करते हैं और इसमें जो भी वन एम एल या टू एम एल जितना भी लिक्विड होता है इंजेक्शन का, उसको हम पूरा का पूरा विड्रॉ कर लेते हैं, इंजेक्शन में फिल कर लेते हैं। तो ये क्या हो गई, ये है सिंगल डोज कंटेनर, मतलब कि पूरे कंटेनर में सिर्फ एक ही डोज रहेगी। तो ये हम किस लिए करते हैं, ये हम करते हैं मतलब स्टर्लिटी को मेंटेन करने के लिए, स्टर्लिटी को और क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए हम सिंगल डोज कंटेनर बनाते हैं। मतलब अगर हम इसमें मल्टी डोज कर लेते तो हम बार-बार एक ही कंटेनर में से डोज को निकालते, तो जो रह, रह जाती डोज वो क्या हो जाती, अनस्टेराइल हो जाती, उसमें कंटेमिनेशन हो जाता, बैक्टीरिया ग्रो कर जाता ओपन होने की वजह से बार-बार, या फिर उसकी क्वालिटी ख़राब हो जाती, ठीक है, मॉइस्चर की वजह से, एयर एंटर करने की वजह से। तो हम सिंगल डोज कंटेनर इसीलिए यूज़ करते हैं कि इसकी क्वालिटी और इसकी स्टर्लिटी जो है मेंटेन रहती है। और इसके एग्जाम्पल हैं, example is vial and ampoules. Ampoules and vials इसका एग्जाम्पल है सिंगल डोज कंटेनर का। Second is multi dose containers. Multi dose container आपको नाम से पता लग रहा है जिसमें एक से ज़्यादा डोज होंगी। इसका एग्जाम्पल है वाइल। तो जो मल्टी डोज कंटेनर है इसका एग्जाम्पल है वाइल। तो वाइल जो है उसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, ये वाइल है, वाइल से क्या करेंगे हम कि, अ, मल्टी डोज कंटेनर को हम यूज़ कर सकते हैं वाइल से। जैसे कि हमने क्या करा, इसमें मल्टी डोज हमने फिल कर दिया, मतलब हमने इसको टेन एम एल तक फिल कर दिया, मतलब इसमें से हम टू टू एम एल करके हम इसमें से फाइव डोजेस निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हम इसमें से डोज निकालेंगे तो इसकी क्वालिटी और स्टेरिलिटी कैसे मेंटेन रहेगी। जो वाइल, अ, वाइल का जो क्लोज़र होगा वो रबर का होता है, ये जो रेड कलर का है ये रबर का बना हुआ है। ये क्या है, क्लोज़र है किसका, वाइल का, ये रबर का बना हुआ है। और ये ऐसी क्वालिटी का रबर होता है कि जब हम इसमें इंजेक्ट करेंगे सिरिंज को और डोज को बाहर निकालेंगे तो इसमें क्या हो जाएगा, होल हो जाएगा। तो जब हम इंजेक्शन को बाहर निकालेंगे सिरिंज को तो क्या होगा, वो जो होल है वो अपने आप ही बंद हो जाएगा, ये होल अपने आप बंद हो जाएगा इंजेक्शन को बाहर निकालने के बाद। तो ये जो होल बंद हो जाएगा इसकी वजह से क्या होगा, इसकी जो स्टर्लिटी है और क्वालिटी है वो मेंटेन रहती है लंबे समय तक, जब तक हम इसमें से चार या पाँच डोज को निकाल नहीं लेते। और ज़्यादा से ज़्यादा हम इसमें से फोर या फाइव डोजेज ही निकाल सकते हैं मल्टी डोज में से, क्योंकि फाइव डोजेज निकालने के बाद ये कंटेमिनेशन इसमें हो सकता है।
तो और ये रबर भी ख़राब हो सकता है अगर हम इसको बार बार से सिरिंज से पंच करेंगे तो। तो ये मैक्सिमम फाइव टाइम्स यूज़ हो सकता है। फाइव टाइम इसमें से हम फाइव डोजेज़ को विड्रॉ कर सकते हैं। तो इसको हम बोलेंगे मल्टी डोज कंटेनर, जिसमें हम एक से ज़्यादा डोज को निकाल सकते हैं। तो next is, third is light resistance container. Light resistant container वो होते हैं जो कि मतलब लाइट से प्रोटेक्ट करते हैं ड्रग को या फिर कोई भी कंपाउंड को। तो ये ऐसे प्रोडक्ट के बने होते हैं, मतलब ये ऐसे कंपाउंड्स के बने होते हैं ये कंटेनर्स जो कि क्या करते हैं, यूवी लाइट को अंदर एंटर नहीं होने देते कंटेनर के और ड्रग को बचा के रखते हैं यूवी लाइट से और सनलाइट से। तो एग्जाम्पल है इसका amber coloured container. Example is amber colour container. Amber colour के जो कंटेनर होते हैं वो लाइट रेजिस्टेंस कंटेनर होते हैं जो यूवी लाइट को एंटर नहीं होने देते कंटेनर के अंदर और ड्रग से कांटेक्ट में नहीं आने देते लाइट को। तो लाइट रेजिस्टेंस कंटेनर हम उन ड्रग्स के लिए यूज़ करते हैं जो ड्रग फोटो सेंसिटिव होती हैं, मतलब जो लाइट की प्रेजेंस में ख़राब हो सकती हैं। जो ड्रग फोटो फोटो सेंसिटिव होगी, लाइट की प्रेजेंस में ख़राब हो सकती हैं, उन ड्रग को हम इस लाइट रेजिस्टेंस कंटेनर में डाल के रख सकते हैं लंबे समय तक स्टेबल रखने के लिए। तो ये हमारे तीन कंटेनर्स हो गए। Fourth one is well closed container. Well closed container वो कंटेनर्स होंगे जिनको हम अच्छे से मतलब पैक करके वेल क्लोज रखेंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, वेल क्लोज कंटेनर हम उन चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं स्पेशली लिक्विड्स के लिए, कि वो ट्रांसपोर्टेशन के दौरान या डिस्पेंसिंग के दौरान क्या हो, जो मटेरियल है वो बाहर ना गिरे। तो मटेरियल की डिटोरेशन के लिए या स्प्लिटिंग, मतलब जो मटेरियल बाहर ना गिरे उसको रोकने के लिए हम वेल क्लोज कंटेनर को यूज़ करते हैं। तो during transportation during transportation, dispensing और हैंडलिंग, मतलब हम कुछ भी कर रहे हैं, मतलब कि हम मटेरियल को, कंटेनर को हैंडल कर रहे हैं, डिस्पेंस कर रहे हैं, ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं one place to another place, तो इस प्रोसेस के दौरान जो है मटेरियल क्या है बाहर गिरना नहीं चाहिए, मटेरियल ख़राब नहीं होना चाहिए, गिरना नहीं चाहिए। तो इसलिए हम वेल क्लोज कंटेनर को यूज़ करते हैं जिसमें जो क्लोजर्स हैं वो अच्छे से मतलब कंटेनर के साथ पैक होने चाहिए। तो इसलिए हम यूज़ करते हैं well closed containers. And next fifth container is air tight container. Air tight container हम यूज़ करते हैं जिसके अंदर हम एयर को भी पास नहीं होने देते, कंटेनर के अंदर एंटर नहीं होने देते। तो ये वो कंटेनर होंगे जिसमें क्लोज़र इतने टाइट या फिर ऐसे मटेरियल रबर के बने होते हैं जिसमें एयर भी एंटर नहीं हो सकती कंटेनर के अंदर। तो ये वो ड्रग्स के लिए यूज़ किए जाते हैं जो ड्रग एयर की, मॉइस्चर की या फिर डस्ट की प्रेजेंस में ख़राब हो सकते हैं। तो वो वाली ड्रग्स यूज़ करी जाती हैं, इसमें स्टोर करी जाती हैं जो कि मॉइस्चर की, डस्ट की या फिर एयर की प्रेजेंस में, या जो एयर में जो भी गैसेस प्रेजेंट है, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, इन सब गैसेस या एयर या फिर मॉइस्चर, इन सब चीज़ों की प्रेजेंस से जो ड्रग ख़राब हो सकती है उन ड्रग को हम एयर टाइट कंटेनर में पैक करके रखेंगे जिसमें एयर भी एंटर नहीं हो सकती ड्रग के अंदर। तो ये ड्रग को बचाने का काम करती है ख़राब होने से, डिट्यूरेट होने से। तो डिट्यूरेशन नहीं होगा अगर हम एयर टाइट कंटेनर यूज़ करते हैं ड्रग को स्टोर करने के लिए। तो next sixth container is tightly closed container. Tightly closed container हम इसलिए यूज़ करते हैं कि जो भी मटेरियल, अ, मतलब कि हम ले रहे हैं, जैसे लिक्विड हो गया, सॉलिड हो गया, तो उनको हम अगर मान लो को, कोई मतलब, अ, वाटर के अंदर, अ, डाल के रखना है लंबे समय तक कंटेनर्स को, या हमने कहीं पे ट्रांसपोर्ट करना है, तो अगर मान लो कि वो वाटर के अंदर कहीं कंटेनर, अ, में चले जाते हैं, वाटर में गिर जाते हैं, तो इतने ज़्यादा टाइटली क्लोज होने चाहिए कि जो बाहर का वाटर है वो कंटेनर में एंटर ना कर पाए। तो इ-, इसको हम बोलते हैं हाइड्रोलिटिक रेजिस्टेंस। तो इसका हम टेस्ट भी करते हैं जो कि इवैल्यूएशन टेस्ट में आता है कंटेनर्स की, हाइड्रोलिटिक रेजिस्टेंस। अगर हम ड्रग को लंबे समय तक कंटेनर को पानी में डाल के रख देते हैं, वाटर के भरे हुए टैंक में या बकेट में, तो वो जो वाटर है वो ड्रग के अंदर एंटर करेगा, कंटेनर के अंदर एंटर करेगा या नहीं, ये हम टेस्ट करते हैं इवैल्यूएशन टेस्ट के अंदर। तो ये देखना हमें ज़रूरी है कि अगर कोई कंटेनर पानी में गिर जाता है तो उसके अंदर वो एंटर करेगा या नहीं करेगा, तो ये देखना ज़रूरी है। तो हमारे लिए जो है टाइटली क्लोज कंटेनर होना ज़रूरी है, जिसकी वजह से जो बाहर का मटेरियल है वो कंटेनर के अंदर एंटर ना करे। तो seventh is tamper evident container. Tamper evident container हम उसे बोलते हैं जो कि एक, अ, ऐसी तरह की सील्ड पैकिंग होती है जो कि एक डिवाइस से करी जाती है, मतलब पैकिंग डन बाय पैकिंग और सीलिंग, मतलब हम सीलिंग कह सकते हैं इसको, पैकिंग और sealing done by any device, मतलब कि एक डिवाइस होती है जिससे इस, अ, मतलब पैकिंग को पैक करा जाता है, क्लोज़र को पैक करा जाता है, कंटेनर को पैक करा जाता है, सील करा जाता है, तो उसे हम बोलते हैं टेम्पर एविडेंट कंटेनर, जिसके अंदर जो कि एयर टाइट भी होगा, टाइटली क्लो, मतलब वेल क्लोज भी होगा, टाइटली पैक्ड भी होगा। तो ये ऐसी सीलिंग होती है जिसमें कुछ भी पास नहीं हो सकता, कंटेनर के अंदर नहीं जा सकता, और ये एक डिवाइस से बंद होती है। बट इसका एक ड्रॉबैक ये है कि जब ये एक बार हम ओपन कर लेते हैं तो ये दोबारा से हम बंद नहीं कर सकते, सील को हम दोबारा से पैक नहीं कर सकते। तो जब ये ओपन कर ली जाती है तो ये इरिवर्सिबल होती है, दोबारा से हम इसको क्लोज नहीं कर सकते कंटेनर को। तो इसका एक बड़ा अ, मतलब नॉर्मल कॉमन सा एग्जांपल आपको, अ, बताती हूँ। घर के अंदर हम जो भी चीज़ें यूज़ करते हैं, जैसे कि हम कोई रसगुल्ले की पैकिंग आती है तो उसको हम जो, अ, खोलते हैं, कैन होता है जो रसगुल्ले की पैकिंग का, तो जब उसका कैन होता है वो सील्ड होता है ऊपर से, जब हम उसको एक बार खोल देते हैं तो वो दोबारा से पैक नहीं हो सकता। ए-, एक और एग्जाम्पल है इसका, कोल्ड ड्रिंक का जो कैन आता है, जो भी सॉफ्ट ड्रिंक का कैन आता है, उस कैन को हम एक बार सील को खोल देते हैं तो वो दोबारा से पैक नहीं हो सकता। एल्यूमिनियम का सील आता है, उसी को ही हम कहते हैं टेम्पर एविडेंट कंटेनर, जो कि एक डिवाइस के साथ सील करा जाता है, उसको खोलने के बाद हम दोबारा से पैक नहीं कर सकते। तो ये है tamper evident container. Last is eighth number aerosol packaging. Last eighth number is aerosol packaging. तो एरोजोल जो पैकिंग है ये वो वाली पैकिंग होती है जो कि हम, अ, मतलब, अ, स्प्रेज के लिए, डीओ, परफ्यूम्स के लिए जो हम पैकिंग करते हैं वो होती है एरोजोल पैकेजिंग। जैसे हम मूव का स्प्रे करते हैं, वॉलिनी स्प्रे करते हैं, डीओ हो गया, परफ्यूम हो गया, तो ये जो भी पैकेजिंग होगी जो कि प्रेशराइज्ड पैकेज्ड फॉर्म होगी, मतलब कि जो हम प्रेशर के साथ बनाते हैं, प्रेशर के साथ कोई भी गैस को अंदर एंटर करते हैं और उसको प्रेशर के साथ कंटेनर को सील कर देते हैं, तो वो जो प्रेशराइज्ड डोसेज फॉर्म होगी उसे हम बोलते हैं एरोजोल पैकेजिंग। तो ये किससे बनती है? ये प्रेशर के साथ हम इसको पैक करते हैं, तो इसको हम प्रेशराइज्ड डोसेज फॉर्म भी बोलते हैं, प्रेशराइज्ड डोसेज फॉर्म। तो इसका एग्जाम्पल है मूव स्प्रे हो गया, ये तो हो गई मेडिकामेंट की बात, वॉलिनी स्प्रे हो गया, तो ये तो हो गई आपकी मेडिकामेंट की बात, जो भी दवाइयाँ बनती हैं एरोजोल पैकेजिंग में। इसका नॉर्मल एग्जाम्पल दूँ आपको तो हो गया डीओ, परफ्यूम, तो ये इसके नॉर्मल एग्जाम्पल हैं। और ये इसके मेडिसिन के एग्जाम्पल हैं कि मूव आती है, वॉलिनी स्प्रे आती है, तो ये जो भी स्प्रे आती हैं, अ, स्प्रे करने के लिए ड्रॉपलेट स्प्रे आती है, तो ये जो स्प्रे आती हैं ये किसका एग्जाम्पल है? ये है एरोजोल पैकेजिंग का, जो कि प्रेशर से बनाई जाती हैं। तो ये हमारे कंप्लीट होते हैं टाइप्स ऑफ कंटेनर्स। अब इसके बाद हम नेक्स्ट पढ़ेंगे टाइप, अ, ग्लास के बारे में पढ़ेंगे, ग्लास के एडवांटेज पढ़ेंगे, डिसएडवांटेज पढ़ेंगे, ग्लास कैसे मैन्युफैक्चर होता है, उसका कंपोजिशन क्या है ग्लास का, कितने टाइप के ग्लास हैं, ग्लास के टाइप्स पढ़ेंगे डिटेल के अंदर। तो अब हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे, अ, जो हम मटेरियल लेते हैं कंटेनर्स और क्लोजर बनाने के लिए, उसके टाइप्स के बारे में। तो types of material used, types of material used for containers. तो कौन-कौन से टाइप्स हैं जो कि हम कंटेनर्स बनाने के लिए यूज़ करते हैं। तो फर्स्ट मटेरियल जो है वो है ग्लास, ग्लास के कंटेनर्स आते हैं। Second is plastic, third is metal, fourth is paper board. Paper board कह लो या कार्डबोर्ड कह लो, जो हम सेकेंडरी पैकेजिंग के लिए पेपर बोर्ड या कार्डबोर्ड्स, कार्टून्स यूज़ करते हैं, जो सारी मेडिसिन्स को एक साथ पैक करने के लिए बल्क में, तो वो हम सेकेंडरी पैकेजिंग यूज़ करेंगे एज अ पेपर बोर्ड। और ये सारी क्या हैं, ये सारी प्राइमरी पैकेजिंग है जो डायरेक्ट ड्रग के कांटेक्ट में रहती हैं। तो अब हम इनके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे कि ग्लास के एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है। इसके अलावा हम इसमें पढ़ेंगे कि ये कैसे बनाया जाता है, ग्लास का कंपोजिशन क्या है और टाइप्स ऑफ ग्लास, मतलब कितने टाइप के ग्लास हमें मिलते हैं मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए कंटेनर्स की। और इसके बाद हम पढ़ेंगे प्लास्टिक के बारे में कि प्लास्टिक कितने टाइप का होता है, कैसे बनाया जाता है और आगे मतलब जो पॉलीमर से बनता है तो इसके पॉलीमर्स कितने टाइप के होते हैं उसके बारे में और इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे मेटल कितने टाइप के होते हैं और इसके advantage and disadvantage. And last topic जो आपका इस चैप्टर के अंदर इंपॉर्टेंट है वो है रबर। तो ये चार टॉपिक हैं जो आपके इस चैप्टर में है इंपॉर्टेंट, वो है glass, plastic, metal and rubber. तो ये रबर इस मटेरियल के अंदर नहीं आएगा, रबर आएगा क्लोज़र के अंदर। क्लोज़र क्या होता है, जो कैप हो गया, कंटेनर हमने बनाया, कंटेनर का जो बंद करने के लिए कैप हम बनाते हैं वो हम अलग-अलग, अ, मतलब मटेरियल से बनाते हैं। तो जो भी हम मटेरियल यूज़ कर रहे हैं उसमें से जो रबर टॉपिक है वो आपका इंपॉर्टेंट है, हमें इस चैप्टर में पढ़ना है। तो ये हम क्लोजर्स के लिए यूज़ कर रहे हैं मटीरियल और ये बाकी हम मटीरियल कंटेनर्स के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं ग्लास से। ग्लास के एडवांटेजेस क्या हैं कि ये ट्रांसपेरेंट होता है और मतलब कि हम इसके अंदर मेडिसिन को ईजिली देख सकते हैं। फर्स्ट एडवांटेज है कि ये ट्रांसपेरेंट होगा तो हम इसमें ईजिली देख पाएंगे, जज कर पाएंगे कि कितना मेडिसिन इसमें है, कितने एमएल है या कितने इसमें से यूज़ हो चुकी है मेडिसिन। तो ये इसका एक एडवांटेज है। सेकेंड is कि, अ, इसके जो शेप और डिफरेंट साइजेस में ये अवेलेबल होता है हमें ग्लास, और ग्लास को हम किसी भी शेप में किसी भी साइज़ में हम बनवा सकते हैं, मैन्युफैक्चर कर सकते हैं कंटेनर के मतलब मेडिसिन के अकॉर्डिंग। थर्ड एडवांटेज है इसका कि जो भी फोटो सेंसिटिव प्रोडक्ट्स होते हैं जो लाइट से ख़राब हो सकते हैं तो उनको हम ग्लास से बचा सकते हैं, मेडिसिन्स को स्टोर कर सकते हैं ताकि, अ, वो लंबे समय तक स्टोर रहें और ख़राब ना हो। तो हम ग्लास में क्या करते हैं, ग्लास में ऐसी चीज़ें ऐड कर देते हैं जिससे कि वो जो नॉर्मल ग्लास है वो एम्बर कलर्ड ग्लास बन जाता है, जो कि एक क्या है, अ, लाइट से प्रोटेक्ट करता है ड्रग को, तो लाइट उसके अंदर एंटर नहीं हो पाती। तो इसका ये भी एक एडवांटेज है कि ये फोटो सेंसिटिव प्रोडक्ट्स को बचाता है ख़राब होने से। Next is impermeable to gases and moisture, मतलब कि गैसेस और मॉइस्चर क्या है इसमें इम्परमिएबल है, एंटर नहीं हो सकते ग्लास के अंदर। तो ये भी इसका एक बहुत बड़ा एडवांटेज है कि अगर ग्लास और कोई भी एटमॉस्फेरिक गैसेस अगर इसमें एंटर नहीं होंगी तो वो क्या है, कोई भी मेडिसिन को इफेक्ट नहीं कर पाएंगी, ख़राब नहीं कर पाएंगी। क्यों? क्योंकि एटमॉस्फेयर में बहुत सारी गैसेस होती हैं, मॉइस्चर होता है, जिसकी, अ, एंट्रेंस से क्या होगा, जो मेडिसिन है उसके अंदर बैक्टीरिया ग्रो कर सकता है, कोई भी X Y Z micro organism उसमें ग्रो कर सकता है और उस मेडिसिन को ख़राब कर सकता है। तो ये इसका एक अच्छा एडवांटेज है कि ये जो गैसेस और मॉइस्चर को अंदर एंटर नहीं होने देता।
नेक्स्ट एडवांटेजेस कि इसके अंदर गुड प्रोटेक्शन पावर है, ये इजीली ब्रेकेबल नहीं होता, मतलब ऐसे मेल्ट नहीं होता ज़्यादा हीट से। तो ये क्या है, इसके अंदर बहुत अच्छी Mechanical स्ट्रेंथ है, ये एक तरह से बहुत अच्छी प्रोटेक्शन पावर हम कह सकते हैं। तो ये भी इसका एक एडवांटेज है। नेक्स्ट एडवांटेज इज़ कि they do not deteriorate with age, मतलब कि ये एज ज़्यादा होने के साथ साथ डिटोरेट नहीं होता। मतलब अगर लंबे समय तक कोई कंटेनर पड़ा है तो वो लंबे समय तक क्या है, पड़ा पड़ा ख़राब नहीं होता एज के साथ। मतलब कि दो साल पुराना है, तीन साल पुराना है, तो अगर प्लास्टिक की बात करें तो वो एज के साथ ख़राब हो सकता है, मेल्ट हो सकता है हीट की वजह से, टेम्परेचर की वजह से ख़राब हो सकता है प्लास्टिक का कंटेनर। बट जो ग्लास है वो एज के साथ साथ डिटोरेट नहीं हो सकता, मतलब ख़राब नहीं हो सकता। ठीक है, तो नेक्स्ट इसका एडवांटेज है कि इजीली लेबल कर सकते हैं हम इसको। क्यों? क्योंकि लिए इसकी जो सरफेस है वो बहुत शाइनी और स्मूथ रहती है, जिसके ऊपर हम इजीली इसके ऊपर लेबल को चिपका सकते हैं, एडेशन कर सकते हैं लेबल का। तो एडेशन करने से क्या होगा कि जो लेबल है वो उतरेगा नहीं अगर सरफेस स्मूथ होगी तो। अगर सरफेस बहुत थोड़ी बहुत भी खुरदरी होगी, फ्रिक्शन वाली होगी, तो वो क्या होगा, वो उसके ऊपर लेबल जो है एडेशन नहीं कर पाता। तो इसके स्मूथ सरफेस की वजह से जो ग्लास के ऊपर जो लेबल है वो इजीली एडेशन हो जाता है उसका। लास्ट इसका एडवांटेज है कि ये इजीली अवेलेबल हो जाता है मार्केट में और बहुत ही इकोनॉमिकल इसके प्राइजेस रहते हैं। तो ये ग्लास के बहुत सारे एडवांटेज है जिसकी वजह से हम ग्लास को प्रेफरेंस देते हैं मेडिकेशन को डिस्पेंस करने के लिए या स्टोर करने के लिए। अब इसके बाद हम बात करेंगे डिसएडवांटेजेस की। ग्लास के क्या डिसएडवांटेजेस हैं? फर्स्ट डिसएडवांटेजेस जो ग्लास का है वो है कि ये फ्रेजाइल होता है। फ्रेजाइल मीन्स कि ये स्ट्रॉन्ग होता है बट ये एक बार गिरने पर टूट जाता है, मतलब broken when dropped from surface, मतलब एक बारी कभी भी कहीं से एक बारी भी गिरा और गिरते ही टूट जाएगा। तो ये फ्रेजाइल नेचर का होता है, ये इसका बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है कि हमें इसे बहुत मतलब कि अच्छे से हैंडल करना पड़ता है। अगर हम इसे बिल्कुल भी अच्छे से हैंडल नहीं कर रहे हैं तो वो एक बार गिरते ही ग्लास जो है पूरा ब्रॉक हो जाता है, टूट जाता है। नेक्स्ट इसका डिसएडवांटेज है कि जो ग्लास होता है वो बहुत हैवी होता है वेट के अंदर as compare to other materials. मतलब प्लास्टिक है या रबर है तो ये मटेरियल जो है बहुत लाइट वेट के होते हैं, बट जो ग्लास है वो हैवी वेट का होता है, जिसकी वजह से क्या होगा कि अगर हम ग्लास के कंटेनर्स को अ, मतलब इकट्ठा करके कार्टून में बंद करके एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसपोर्ट करते हैं तो वो ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट बढ़ जाता है। तो ये महँगा पड़ता है ग्लास कंटेनर्स को ट्रांसपोर्ट करना एक जगह से दूसरी जगह पे। तो ऐसा मतलब कि कॉस्ट बढ़ जाता है सिर्फ किसकी वजह से, ग्लास के वेट की वजह से। तो ये भी इसका एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है कि जो मेडिकेशन है, जो भी मेडिसिन है, सिरप है, सॉल्यूशन है, वो महँगा पड़ता है, कस्टमर के लिए अफोर्डेबल नहीं हो पाता। तो ये भी इसका एक बड़ा डिसएडवांटेज है कि इसके हैवी वेट की वजह से ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट बढ़ जाता है।
हैवी वेट की वजह से इसका जो ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट होगा वो इंक्रीज हो जाएगा। तो ये भी इसका एक डिसएडवांटेज है। इसका लास्ट डिसएडवांटेज है कि ये जो ग्लास है ये एल्कली रिलीज़ करता है लॉन्ग टर्म पे। जब हम कोई मेडिसिन को स्टोर करते हैं, लंबे समय तक इसको रखते हैं मेडिसिन को स्टोर करके, तो वो स्टोरेज के दौरान क्या होता है कि जो ग्लास है वो एल्कली रिलीज़ करता है, जिसकी वजह से जो मेडिसिन है वो ख़राब हो सकती है, रिलीज़ एल्कली। तो ये तीन एक बड़े डिसएडवांटेजेस हैं जिसकी वजह से ग्लास को मतलब कि, अ, ओवरकम भी कर सकते हैं हम इन डिसएडवांटेजेस को, बट इन डिसएडवांटेजेस की वजह से इनको कम प्रेफरेंस भी दी जाती है। तो ये डिसएडवांटेजेस कंप्लीट हो गए। अब हम पढ़ेंगे ग्लास का कॉम्पोजिशन क्या है। कॉम्पोजिशन में हम पढ़ेंगे कि ग्लास कैसे बनाया जाता है। तो ये तीन चीज़ों से मिलकर बनता है। First is soda ash, limestone and third is cullet. Soda ash, limestone ये तो हमें नॉर्मल कहीं से भी अवेलेबल हो जाता है, ठीक है। कलेट क्या है? कलेट मतलब कि जो पुराना जो ग्लास होता है, पुराना जो ग्लास होगा उसका हम नया ग्लास बनाने के लिए यूज़ करते हैं। तो पुराने ग्लास को हम क्या करते हैं, पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं, उसके छोटे-छोटे पीसेस करते हैं ग्लास को तोड़कर, और फिर पीसेस करने के बाद उसको ग्राइंड करके पाउडर में कन्वर्ट कर लेते हैं, और फिर उसको एक लिक्विड मीडियम के साथ मिक्स करते हैं, वाटर या एनीथिंग, मतलब कि कोई भी लिक्विड हम यूज़ कर सकते हैं उसको लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए, और उस वो जो स्लरी बनेगी लिक्विड उसको हम बोलते हैं कलेट। मतलब ब्रोकन ग्लास जो भी हम ले रहे हैं, ब्रोकन ग्लास, उसको हम पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद हम उसकी स्लरी बनाएंगे कोई भी लिक्विड यूज़ करके। कोई भी लिक्विड हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं और उसकी स्लरी बनाएंगे और उसे हम बोलेंगे कलेट। तो ये कलेट हम यूज़ कर रहे हैं नया ग्लास बनाने के लिए, और इस कलेट के साथ हम लाइमस्टोन और सोडा ऐश, ये तीन चीज़ें हम मिलाकर क्या बनाते हैं, हम न्यू ग्लास बनाते हैं। और इस ग्लास बनाने के अंदर और भी हम बहुत सारी एक्स्ट्रा, अ, चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, जैसे, अ, बोरिक एसिड हो गया, इसके अलावा सिलिकॉन डाइऑक्साइड हो गया, इसके अलावा सोडियम ऑक्साइड हो गया, पोटेशियम ऑक्साइड, मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें आती हैं जिसको हम यूज़ कर सकते हैं इसके साथ एडिशनल में एक अच्छा ग्लास बनाने के लिए, मतलब ग्लास की क्वालिटीज़ को इम्प्रूव करने के लिए हम और भी बहुत सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम वन बाय वन पढ़ेंगे कि डिफरेंट टाइप के ग्लास होते हैं। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया कॉम्पोजिशन। अब next topic is types of glass, कितने टाइप के ग्लास आते हैं। तो, अ, जो फर्स्ट टाइप का ग्लास है वो है lime lime soda glass. Lime soda glass कैसे बनाया जाता है? तो फर्स्ट मटेरियल है silicon dioxide, silicon dioxide. Next is sodium oxide, Third is calcium oxide. हम ये तीन चीज़ें मिलाकर लाइम सोडा ग्लास बना सकते हैं और इसके एडिशनल में हम और भी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि है पोटेशियम ऑक्साइड, पोटेशियम ऑक्साइड हो गया, इसके अलावा मैग्नीशियम ऑक्साइड, इसके अलावा एल्यूमिनियम ऑक्साइड। मतलब हम और भी बहुत सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं इसके एडिशनल में, बट ये तीन चीज़ें जो हैं ये कंपलसरी हैं लाइम सोडा ग्लास बनाने के लिए। इन तीन के साथ हम क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए ये एक्स्ट्रा चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं हम लाइम सोडा ग्लास बनाने के लिए। तो ये जो लाइम सोडा ग्लास होता है ये मेनली जो बनाया जाता है पाउडर्स की स्टोरेज के लिए बनाया जाता है। मतलब जो हम पाउडर फॉर्म में जो ड्रग्स को रखते हैं लंबे समय तक स्टोर करके, तो उसके लिए हम जो प्रेफरेंस देंगे वो देंगे लाइम सोडा ग्लास को। इसके लाइम सोडा ग्लास के अंदर जो पाउडर फॉर्म की ड्रग है वो लंबे समय तक स्टेबल और स्टोर रहती है। इसके अलावा ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होते, नॉट सो एक्सपेंसिव, ये बहुत इकोनॉमिकल रेट के होते हैं और ये ईजिली मैन्युफैक्चर किए जा सकते हैं, ईजिली मैन्युफैक्चर्ड, और ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होते। और थर्ड है कि ये पाउडर की स्टोरेज के लिए, पाउडर को स्टेबल रखने के लिए हम लंबे समय तक इस ग्लास को यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट ग्लास हो गया लाइम सोडा ग्लास। अब हम सेकंड पढ़ेंगे। Second is borosilicate glass. Borosilicate glass same वही silicon dioxide, silicon dioxide. Next हम इसमें मटेरियल लेंगे एल्यूमिनियम डाइऑक्साइड। थर्ड हम मटेरियल लेंगे इसमें बोरिक एसिड, देन लेंगे calcium oxide and then sodium oxide. तो ये हम मटेरियल यूज़ करेंगे बोरोसिलिकेट ग्लास बनाने के लिए। बस इसमें डिफरेंस क्या है, इसमें हम एक्स्ट्रा में बोरिक एसिड यूज़ कर रहे हैं, जिसकी वजह से इसका नाम पड़ा बोरोसिलिकेट ग्लास। मतलब बोरिक से बोरो और दूसरा है सिलिकॉन से सिलिकेट, तो इसका नाम इस बोरिक एसिड से रखा गया। तो जो लाइम सोडा ग्लास था सेम इसमें वही सारे इंग्रेडिएंट्स हैं, बस सिर्फ एक इंग्रेडिएंट इसमें ज़्यादा है बोरिक एसिड। तो इस बोरिक एसिड से इसका नाम चेंज हुआ बोरोसिलिकेट ग्लास। तो ये बहुत आ, मतलब कि बहुत अच्छा ग्लास माना जाता है पेरेंटल प्रोडक्ट्स के लिए और इसका Mechanical स्ट्रेंथ भी अच्छा होता है। ये केमिकली इनर्ट होता है then compare to lime soda glass, chemically inert होगा as compare to lime soda glass. तो ये हमने पढ़ लिया बोरोसिलिकेट ग्लास के बारे में। अब हम थर्ड पे चलते हैं जो है silicon treated glass.
तो सिलिकॉन ट्रीटेड ग्लास कैसे बनाया जाता है? जो हमारा नॉर्मल ग्लास है, lime soda type, lime soda glass हो गया हमारा नॉर्मल, उसको हम क्या करते हैं, सिलिकॉन के साथ ट्रीट कराते हैं। तो सिलिकॉन से ट्रीट कराने के बाद ये सिलिकॉन ट्रीटेड ग्लास बन जाता है। और ये जो है ये हम किस लिए बनाते हैं सिलिकॉन ट्रीटेड ग्लास? ये हम उन प्रोडक्ट्स के लिए बनाते हैं जो एल्कली सेंसिटिव प्रोडक्ट्स हैं। मतलब कि सिलिकॉन से ट्रीट कराने के बाद ग्लास जो है वो एल्कली रिलीज़ नहीं करता और हमें उन प्रोडक्ट्स को इस ग्लास में स्टोर कराना चाहिए जो कि एल्कली से ख़राब हो सकती हैं ड्रग्स, तो वो हम इसके अंदर स्टोर कर सकते हैं। तो ये जो ग्लास है ये कैसे बनता है? सिलिकॉन से ट्रीट करवा के। नॉर्मल ग्लास को हम सिलिकॉन से ट्रीट करते हैं जिसकी वजह से सिलिकॉन ट्रीटेड ग्लास बनेगा। और सेकंड है ये जो ग्लास है ये एल्कली सेंसिटिव प्रोडक्ट्स के लिए है, जो एल्कली से ख़राब हो सकते हैं उन प्रोडक्ट्स को हम इसमें स्टोर कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा third glass, silicone treated glass. And now fourth is sulphured glass. तो ये जो सल्फर सल्फर्ड ग्लास बनाया जाता है इसको भी हम सल्फर से ट्रीट करा के बनाएंगे। तो जो आ, हमने फर्स्ट लाइम सोडा ग्लास लिया था, फर्स्ट ग्लास था जो हमारा, उसको हम क्या करेंगे, लाइम सोडा ग्लास को हम मॉइस्ट सल्फर डाइऑक्साइड के साथ फ्यूज़ करवाएंगे। फ्यूज़ करवाएंगे कितने टाइम के लिए? 500 डिग्री सेल्सियस के लिए। फ्यूज़न होने के बाद ये बन जाएगा सल्फर्ड ग्लास। तो ये जो सल्फर्ड ग्लास है ये स्पेशली मतलब आ, वही एल्कली सेंसिटिव प्रोडक्ट्स के लिए बनाया जाता है। ये जो ग्लास होगा ये कभी भी एल्कली रिलीज़ नहीं करता, तो ये भी एल्कली रिलीज़ नहीं करेगा। तो ये भी उन्हीं प्रोडक्ट्स के लिए बनाया जाता है जो कि एल्कली रिलीज़ से ख़राब हो जाते हैं प्रोडक्ट्स। तो जो सल्फर्ड ग्लास बनाया जाता है वो भी इसीलिए ही सल्फर से ट्रीट कराया जाता है नॉर्मल ग्लास को, जिसकी वजह से ये एल्कली रिलीज़ ना करे। तो ये हमारा थर्ड फोर्थ ग्लास हो गया सल्फर्ड ग्लास। अब हम फिफ्थ ग्लास पढ़ेंगे। हमारा फिफ्थ ग्लास है जो है न्यूट्रल ग्लास। न्यूट्रल ग्लास भी सेम वही सारे प्रोडक्ट्स को मिलाकर बनाया जाता है, सारे इंग्रेडिएंट्स को, जिसके अंदर आएगा सिलिकॉन डाइऑक्साइड और बोरिक एसिड और कैल्शियम ऑक्साइड, पोटेशियम ऑक्साइड, इसके अलावा आएगा मैग्नीशियम ऑक्साइड और जो भी अभी हमने इंग्रेडिएंट्स पढ़े थे एल्यूमिनियम डाइऑक्साइड। तो ये जितने भी प्रोडक्ट्स हैं सारे मिलाकर न्यूट्रल ग्लास बनाया जाता है। तो ये जो न्यूट्रल ग्लास है ये मतलब मोस्टली पेरेंट्रल्स के लिए यूज़ किया जाता है। पेरेंट्रल्स जैसे कि वाइल्स बनाने के लिए, एम्प्यूल्स बनाने के लिए, इंजेक्शंस जो बनते हैं एम्प्यूल्स और वाइल्स के अंदर, और इसके अलावा ट्रांसफ्यूजन बॉटल्स बनाने के लिए। तो ये मोस्टली न्यूट्रल ग्लास जो है ये पेरेंट्रल जो कंटेनर्स हैं उनको बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि वाइल्स हो गए, एम्प्यूल्स हो गए, ट्रांसफ्यूजन बॉटल हो गई। तो ये न्यूट्रल ग्लास जो है वो ईजिली रिएक्ट नहीं करता किसी भी केमिकल के साथ ईजिली। तो ये हमारा हो गया fifth number glass, neutral glass.
ये जो न्यूट्रल ग्लास है ये ऑटोक्लेविंग के साथ भी स्टेबल रहता है, मतलब हम कोई भी प्रोडक्ट इसके अंदर ऑटोक्लेव कर सकते हैं। जैसे कि हमने कोई भी एम्प्यूल लिया, एम्प्यूल में हमने मेडिसिन को फिल कर लिया, कोई भी इंजेक्शन को, मान लीजिए पैरासीटामोल का इंजेक्शन है या फिर कोई भी प्रेडनिसोलोन का इंजेक्शन है, तो इसको हमने फिल कर लिया। अब हमें इसको स्टेराइल करना है। अब हम इसको स्टेराइल करने के लिए इसको कंटेनर से बाहर तो नहीं निकाल सकते इंजेक्शन को, जो भी लिक्विड है, तो इसको हम डायरेक्टली कंटेनर के साथ ही क्या करेंगे, स्टेराइल करेंगे। अगर हम इसको हीट करेंगे, मतलब हॉट एयर ओवन पे हीट करेंगे नॉर्मल ग्लास को, तो वो नॉर्मल ग्लास ज़्यादा हीट की वजह से या ऑटोक्लेविंग या माइक्रोवेव की वजह से क्या हो सकता है, ख़राब हो सकता है ओवन में रखने की वजह से नॉर्मल जो ग्लास होगा। बट जो न्यूट्रल ग्लास होगा ये ऑटोक्लेव के साथ क्या है, स्टेबल रहता है। ऑटोक्लेव हम इसमें इजीली कर सकते हैं। हम इस कंटेनर को डायरेक्टली ऑटोक्लेव में डाल सकते हैं स्टेराइल करने के लिए, तो इसमें जो भी इंजेक्शन का मटेरियल है वो सब स्टेराइल हो जाएगा और ये ग्लास जो है स्टेबल रहेगा, ख़राब नहीं होगा ऑटोक्लेव के बाद। तो इसको हम ईजिली ऑटोक्लेव कर सकते हैं, ये इसका एक बड़ा एडवांटेज है। लास्ट हम पढ़ेंगे sixth number glass is amber colour glass. तो जो एम्बर कलर्ड ग्लास है ये हम किस लिए बनाते हैं कि जो भी फोटो सेंसिटिव प्रोडक्ट्स हैं जो कि लाइट या यूवी रेडिएशन से ख़राब हो सकते हैं, तो उनको हम इस ग्लास के अंदर स्टोर करेंगे। इस जो भी मेडिसिन होंगी फोटो सेंसिटिव, तो उसको हम एम्बर कलर ग्लास में स्टोर कर सकते हैं। तो ये एम्बर कलर ग्लास ऐसा क्यों है कि इसके अंदर लाइट एंटर नहीं कर सकती, मतलब हम ग्लास बनाने के बाद हम इसके अंदर ऐसे कुछ एक इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे जिसकी वजह से क्या होगा, इसकी जो लाइट पासिंग कैपेसिटी है वो बिल्कुल की बिल्कुल बंद हो जाएगी। तो इसमें कोई भी नॉर्मल लाइट या यूवी लाइट या रेडिएशंस कोई भी एंटर नहीं हो सकती इस ग्लास के अंदर। तो ग्लास के अंदर जब लाइट एंटर नहीं होगी तो जो फोटो सेंसिटिव ड्रग है वो लंबे समय तक स्टेबल रहेगी, सही रहेगी। तो एम्बर कलर ग्लास क्या होता है कि जो भी फोटो सेंसिटिव प्रोडक्ट्स हैं उसको हम स्टेबल रखने के लिए ये ग्लास को यूज़ करते हैं। और ये ग्लास कैसे बनता है कि इसके अंदर जो भी हम इंग्रेडिएंट डालेंगे उसकी वजह से इसकी जो कैपेसिटी है वो लाइट पास की कैपेसिटी है वो, या फिर कोई भी यूवी रेडिएशंस की पास की कैपेसिटी है वो बिल्कुल बंद कर देगा। जब यूवी रेडिएशंस या लाइट पासिंग कैपेसिटी जब उसकी बंद हो जाएगी तो लाइट एंटर होनी बंद हो जाएगी ग्लास में से। तो ये कैसे मिलेगा हमें, मतलब कि ग्लास कैसे कंपोज किया जाता है। नॉर्मल ग्लास के अंदर हम क्या डालते हैं, कुछ एक इंग्रेडिएंट डाल सकते हैं जैसे कार्बन, आयरन, इसके अलावा सल्फर।
मतलब हम इन, ये ज़रूरी नहीं है कि सारे डालने हैं, हम इनमें से कोई एक या दो भी इंग्रेडिएंट्स ऐड कर सकते हैं जिसकी वजह से जो होगा लाइट एंटर नहीं हो पाएगी और ये एम्बर कलर ग्लास बन जाएगा। और ये जो एम्बर कलर नाम रखा गया है, जब हम आयरन या सल्फर ऐसी कोई भी चीज़ जब हम ग्लास में ऐड करेंगे तो वो जो ग्लास का कलर है वो डार्क कलर का ग्लास हो जाएगा, मतलब कुछ ब्राउनिश से ब्लैकिश कलर आ जाएगा ग्लास का। तो जो आपने देखा होगा कुछ एक सिरप की या कुछ एक सॉल्यूशंस की जो बॉटल होती है वो ब्लैक कलर का ग्लास होता है, डार्क ब्राउन या ब्लैक कलर का जो बॉटल होती है, तो वो जो बॉटल होती है वो किस लिए होती है, वो एम्बर कलर ग्लास बॉटल होती है लाइट से प्रोटेक्ट करने के लिए मेडिसिन को। तो ये एम्बर कलर इसका आयरन की या कार्बन की या सल्फर की वजह से आता है ग्लास के अंदर। तो इसीलिए जो इस ग्लास का कलर रहेगा वो रहेगा brownish to black, light brownish to dark brownish या फिर ब्राउनिश टू ब्लैक कलर का ग्लास रहेगा, और इसीलिए इसका नाम रखा गया है एम्बर कलर ग्लास। तो ये लास्ट कंटेन ग्लास का है जो कि हम यूज़ कर सकते हैं कंटेनर बनाने के लिए। तो ये सिक्स टाइप के ग्लास हैं जिनको हम यूज़ करेंगे मेडिसिन्स को स्टेबल रखने के लिए या स्टोर करने के लिए। अब हमारे टाइप्स कंप्लीट हो गए ग्लास के। अब हम पढ़ेंगे कि हम जो ग्लास को यूज़ करते हैं कंटेनर बनाने के लिए वो हम आ, मतलब थ्री टाइप के यूज़ करते हैं। तो वो कैसे होंगे, type one, type two and last is type three. तो हम थ्री टाइप से इसको यूज़ करते हैं। जो फर्स्ट टाइप का ग्लास होगा वो होगा borosilicate glass, borosilicate glass and neutral glass. मतलब मतलब अगर हमें बहुत ही ज़्यादा पेरेंटल प्रोडक्ट्स के लिए सेंसिटिव ग्लास चाहिए, बहुत अच्छा क्वालिटी का ग्लास चाहिए, तो हम बोरोसिलिकेट ग्लास और न्यूट्रल ग्लास को मिक्स करके कंटेनर बनाएंगे जिसको हम बोलेंगे टाइप वन ग्लास। अगर हमें पेरेंटल प्रोडक्ट के लिए कंटेनर बनाना है तो हम बोलेंगे कि हम टाइप वन ग्लास का कंटेनर बनाएंगे। तो टाइप वन के अंदर हम दो ग्लास के मिक्सचर को यूज़ कर रहे हैं, न्यूट्रल एंड बोरोसिलिकेट ग्लास। तो ये बहुत ही ज़्यादा हाई हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंस का ग्लास होता है। अब ये हाई हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंस क्या है? हाई हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंस है कि वैसे तो ये अभी आपका पढ़ने का ज़रूरी नहीं है, ये डिग्री के अंदर या डीप के अंदर जब हम चैप्टर को पढ़ते हैं तब हम पढ़ते हैं ये वाला टॉपिक डिटेल के अंदर, बट अभी मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ क्योंकि आपके इस टॉपिक के अंदर ये काम में आएगा कि हाई हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंस क्या है। हाइड्रोलाइटिक मीन्स कि हम एक टेस्ट करते हैं वाइल्स और एम्प्यूल्स के साथ कि हमने क्या करा, एक कंटेनर में या एक बकेट में हमने वाटर फिल कर लिया।
वाटर के अंदर हमने डाई डाल दी। डाई वो रेड कलर की भी हो सकती है, ब्लू कलर की भी हो सकती है, बट मोस्टली हम रेड और ब्लू में से ब्लू को चूज़ करते हैं। तो अभी फ़िलहाल के लिए मैंने रेड कलर चूज़ कर लिया है। तो रेड कलर की जो डाई हम डालते हैं वाटर के अंदर, तो ये पूरा वाटर जो है रेड कलर का हो जाएगा। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, मेडिसिन की कोई भी बॉटल डालेंगे, दस टेन बॉटल्स को हम एम्प्यूल्स की या फिर वाइल्स की बॉटल्स को हम इसमें डालेंगे। तो मिनिमम हमारी फाइव होनी चाहिए, मैक्सिमम हमारी टेन होनी चाहिए। तो अगर हम बैच बनाते हैं एक बड़ा मेडिसिन का, अगर मान लो हमने आ, कुछ लैक्स या थाउजेंड्स के अराउंड हमने एम्प्यूल्स बनाई, मतलब इंजेक्शन की एम्प्यूल्स बनाई बहुत सारी, तो हम उसके अंदर उसके अंदर हम टेस्ट करेंगे। तो टेस्ट कैसे करेंगे, हमने रैंडमली मतलब उस बैच में से कोई भी टेन बॉटल सेलेक्ट कर ली, उन टेन बॉटल्स को हम इस टेस्ट में यूज़ करते हैं टेस्ट करने के लिए। तो हम क्या करेंगे, इस रेड कलर के वाटर के अंदर हम इस टेन बॉटल्स को डाल देंगे कुछ एक आवर्स के लिए, वन टू टू आवर्स या टू टू थ्री आवर्स हम इसके अंदर डाल के रख देंगे। और फिर क्या होगा कि हम इसके अंदर हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंस टेस्ट करेंगे। मतलब क्या होता है कि अगर इस बॉटल के अंदर, इस बॉटल का जो ग्लास है, इस ग्लास के अंदर इम्परमेबिलिटी है कि मतलब वाटर अंदर एंटर कर सकता है इस ग्लास के अंदर, या कोई भी थोड़ा बहुत होल रह गया या क्रैक है वो ग्लास, या फिर ग्लास के अंदर इम्परमेबिलिटी की पावर है, तो वो रेड कलर का जो वाटर होगा वो अंदर एंटर कर जाएगा मेडिसिन के। तो जो मेडिसिन है वो आ, मतलब कलरलेस होगी या ब्लू कलर की होगी, तो उसमें रेड कलर का वाटर एंटर करेगा तो वो दिखाई देगा। तो इसके टेन बॉटल्स के अंदर कम से कम फाइव बॉटल्स का जो टेस्ट है वो पास होना चाहिए। अगर पास है तो हम क्या बोलेंगे कि ये जो बॉटल्स हैं या ये जो ग्लास है ये हाई हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंस है, मतलब कि ये पास है, ये इम्परमेबल नहीं है। अगर इम्परमेबल होंगी तो क्या होगा कि हमारी जो मेडिसिन है वो ख़राब हो सकती है, क्योंकि जो एटमॉस्फेयर में से जो भी मॉइस्चर है, डस्ट है, वो मेडिसिन के अंदर एंटर करेंगी तो मेडिसिन को ख़राब कर सकती हैं। तो हमारे लिए जो ग्लास है वो अच्छा ग्लास किसे माना जाता है, जो कि हाई हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंस पावर हो जिसकी। तो ये हमारा कंप्लीट होता है ये टेस्ट की जो बात है। तो ये क्या है, जो हमारा टाइप वन का ग्लास है वो क्या है, हाई हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंस है। सेकंड टाइप का जो हम ग्लास यूज कर रहे हैं वो है सोडा लाइम सिलिकेट ग्लास। अब ये जो सेकंड टाइप का ग्लास है ये है सोडा लाइम सिलिकेट ग्लास। अब ये भी दो ग्लास से बना हुआ है। कौन कौन सा ग्लास, एक तो सिलिकेट ग्लास और एक सोडा लाइम ग्लास। इन दोनों ग्लास का मिक्सचर जो है, इन दोनों को मिलाकर सोडा लाइम सिलिकेट ग्लास बनाया गया है। तो ये भी एक अच्छा ग्लास माना जाता है। ये क्या है, ये भी हाई हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंट है।
हाई हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंट है ये। और ये जो है ये एसिडिक प्रिपरेशंस के लिए यूज़ किया जाता है। मतलब हमने कोई भी एसिडिक प्रिपरेशन को डालना हो ग्लास कंटेनर के अंदर तो हम ये टाइप टू का ग्लास चूज़ करते हैं एसिडिक प्रिपरेशंस के लिए। अब टाइप थ्री का जो ग्लास है वो किससे बना होता है? वो भी सोडा लाइम सिलिकेट ग्लास ही है। बट इसमें डिफरेंस क्या है? इसमें डिफरेंस ये है कि जो टाइप टू था वो क्या है, हाई हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंट है, बट जो टाइप थ्री है वो है मॉडरेट हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंट। तो ये दोनों में यही डिफरेंस है कि इसकी जो हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंस पावर है वो मॉडरेट है, कम है, बट इसकी जो हाइड्रोलाइटिक रेजिस्टेंस पावर है वो हाई है। तो ये वाला जो ग्लास है टाइप थ्री, ये हम किस लिए यूज़ करते हैं? मोस्टली पेरेंट्रल्स के लिए यूज़ करते हैं। और अब हम बात करें टाइप्स की, तो जो टाइप टू है, type two and type three जो ग्लास है ये हम वन टाइम यूज़ कर सकते हैं, only use only one time. इसको हम एक ही बार यूज़ कर सकते हैं, इस ग्लास को हम रीयूज़ नहीं कर सकते। इस ग्लास में मेडिसिन एक बार डाल दी तो वो मतलब ग्लास को हम रीयूज़ नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो ग्लास फिर ख़राब हो सकता है, ठीक है। तो जो टाइप थ्री का ग्लास है उसको हम रीयूज़ कर सकते हैं। टाइप थ्री का ग्लास जो हम रीयूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हम और बात करें तो जो ब्लड प्रोडक्ट्स हैं, जो हम ह्यूमन ब्लड को स्टोर करते हैं, जो ब्लड प्रोडक्ट्स हम कहीं से भी लेते हैं, किसी एनिमल से या ह्यूमन से, तो वो वाले जो कंटेनर हम यूज़ करेंगे वो हम कभी भी रीयूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि जो ह्यूमन ब्लड में से क्या हो सकता है, अगर हम रीयूज़ करेंगे तो इन्फेक्शन स्प्रेड हो सकता है। इसीलिए बस ये जो ब्लड प्रोडक्ट के कंटेनर है उसको भी हम रीयूज़ नहीं कर सकते। तो अभी हमने लास्ट टॉपिक पढ़ा ग्लास के बारे में, अब हम स्टार्ट करेंगे प्लास्टिक के बारे में। तो प्लास्टिक जो मटेरियल है ये भी यूज़ होता है कंटेनर बनाने के लिए। प्लास्टिक के जो कंटेनर्स आते हैं उसमें हम लिक्विड प्रिपरेशंस को स्टोर कर सकते हैं, डिस्पेंस कर सकते हैं। तो ये जो प्लास्टिक है इसके हम एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस पढ़ेंगे। सबसे फर्स्ट एडवांटेज है प्लास्टिक का कि ये लाइट वेट होता है एज़ कंपेयर टू ग्लास। ये लाइट वेट होगा तो इसका क्या एडवांटेज होगा, जो हमने ग्लास में पढ़ा था डिसएडवांटेज, कि ग्लास का डिसएडवांटेज है कि वो हैवी वेट है तो उसके ट्रांसपोर्टेशन में उसकी कॉस्ट ज़्यादा पड़ेगी, एक्सपेंसिव हो जाएगा वो ट्रांसपोर्टेशन के टाइम। और ये प्लास्टिक का एडवांटेज है कि ये लाइट वेट है तो ट्रांसपोर्टेशन के टाइम क्या होगा, कॉस्ट ज़्यादा नहीं पड़ेगी, नॉर्मल इकोनॉमिक रेट रहेगा। और दूसरा लाइट वेट की वजह से हम हम इसे ईजिली हैंडल भी कर सकते हैं, ईजिली हैंडल कर सकते हैं क्योंकि ये लाइट वेट का है। नेक्स्ट इसका एडवांटेज है कि ये ट्रांसपोर्ट ईजिली हो सकता है, ईजिली ट्रांसपोर्टेड।
मतलब हम प्लास्टिक के कंटेनर्स को या प्लास्टिक के कोई भी बॉटल को, प्लास्टिक के जो जार आते हैं, जो हम बल्क के अंदर मेडिसिन्स को रखते हैं, पाउडर्स को रखते हैं, तो जो प्लास्टिक के कोई भी कंटेनर है, कुछ भी है, जार हैं बड़े, तो उनको हम ईजिली ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह पे। तो हम क्या करते हैं, प्लास्टिक के जैसे बड़ा कंटेनर हुआ तो उसके अंदर हम छोटा कंटेनर डाल के उसको ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, बट ग्लास में ऐसा नहीं हो सकता। ग्लास में अगर हम बड़े ग्लास के अंदर छोटा ग्लास का कंटेनर डालेंगे तो वो क्रैक हो सकता है, तो हमें उसको मतलब बहुत सेंसिटिवली हैंडल करना पड़ता है। बट इस कंडीशन में ऐसा ज़रूरी नहीं है। प्लास्टिक की कंडीशन के अंदर क्या है, हम इसको ईजिली ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं और इसको ईजिली पैक कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत लाइट वेट के होते हैं और अनब्रेकेबल होते हैं। तो नेक्स्ट है कि प्लास्टिक का एडवांटेज कि ये अनब्रेकेबल है, ईजिली टूटता नहीं है और गिरने पर भी नहीं टूटता। जैसे जो ग्लास का डिसएडवांटेज था कि वो फ्रेजाइल होता है, ग्लास का कंटेनर गिरते ही टूट जाता है, बट प्लास्टिक के कंडीशन में ऐसा नहीं होता, ये अनब्रेकेबल होता है प्लास्टिक। नेक्स्ट इसका एडवांटेज है कि ये अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट शेप्स और साइजेस में हमें मिलता है, available in different shapes and sizes. तो हम चाहे तो कितने भी एमएल का, कितनी भी मतलब कि हम क्वांटिटी का कंटेनर या किसी भी शेप का हम कंटेनर बनवा सकते हैं according to use, different shapes और साइजेस के हमें मिल सकते हैं। नेक्स्ट इसका एडवांटेज है कि good protection power, good protection power है इसकी। एंड इसका लास्ट एडवांटेज है कि इसकी Mechanical स्ट्रेंथ अच्छी है, गुड Mechanical स्ट्रेंथ, जिसकी वजह से ये मतलब बहुत हार्ड मटेरियल रहता है, ये जल्दी से मेल्ट नहीं होता। तो इसकी Mechanical स्ट्रेंथ अच्छी है कि जो भी इसके अंदर मटेरियल रहेगा वो ख़राब जल्दी से नहीं हो सकता। ये रही इनकी एडवांटेज की बात। मैं दोबारा से रिपीट कर देती हूँ। जो प्लास्टिक है उसके एडवांटेज है कि ये लाइट वेट का होगा, कि जिसकी वजह से हम इसको ईजिली हैंडल कर सकते हैं। और सेकंड एडवांटेज है कि ये ईजिली ट्रांसपोर्टेशन हो सकता है एक जगह से दूसरी जगह पे लाइट वेट की वजह से। नेक्स्ट इसका एडवांटेज है कि ये अनब्रेकेबल होता है, अनब्रेकेबल की वजह से हम इसको कैसे भी हैंडल कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है कि ये हमें डिफरेंट डिफरेंट शेप्स और साइजेस में अवेलेबल हो सकता है। नेक्स्ट कि गुड प्रोटेक्शन पावर है इसकी, प्रोटेक्ट करके रखता है मटेरियल को। And last is good Mechanical strength. तो ये इसके एडवांटेज पूरे हो गए हैं। अब हम बात करेंगे इसके डिसएडवांटेजेस की। अब हम बात करेंगे प्लास्टिक के डिसएडवांटेजेस क्या हैं। प्लास्टिक का सबसे बड़ा एक डिसएडवांटेज ये है कि ये हीट होने पर मेल्ट हो जाता है और अपनी शेप को ख़राब कर सकता है। तो इसकी शेप ख़राब हो सकती है हीट पर, ज़्यादा हीट होने पर ये मेल्ट हो जाता है प्लास्टिक। ये इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है। फर्स्ट इसका एडवांटेज है कि ये हीट होने पर मेल्ट हो जाता है, और दूसरा इसका डिसएडवांटेज है कि ये परमिएबल है। प्लास्टिक जो है मटेरियल ये परमिएबल है मॉइस्चर गैसेस और एटमॉस्फेरिक कोई भी चीज़ इसके अंदर इजीली एंटर हो सकती है, परमिएबल होता है प्लास्टिक, जिसकी वजह से मॉइस्चर या गैसेस कोई भी मेडिसिन के अंदर एंटर करेंगी तो वो मेडिसिन को ख़राब कर सकती हैं। तो ये इसका एक डिसएडवांटेज है। नेक्स्ट इसका डिसएडवांटेज है कि ये टेम्परेचर और प्रेशर के साथ विदस्टैंड नहीं करता, टेम्परेचर और प्रेशर के साथ विदस्टैंड नहीं करेगा, मतलब ये स्टेबल और एक जैसा नहीं रहेगा। अगर हम टेम्परेचर को कम ज़्यादा करते हैं या प्रेशर को कम ज़्यादा करते हैं तो ये एक जैसा स्टेबल नहीं रहता है, ये अपनी कंडीशंस के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है। और जो प्लास्टिक है ये क्या होता है, ये रिएक्ट करता है केमिकल्स के साथ। जो भी हम केमिकल्स यूज़ कर रहे हैं मेडिसिन में, कोई प्रेजर्वेटिव यूज़ कर रहे हैं या कोई कलरिंग एजेंट यूज़ कर रहे हैं या कोई भी हम केमिकल यूज़ कर रहे हैं तो उस कंटेनर में डाल रहे हैं तो वो उसके साथ रिएक्ट कर सकता है ईजिली। तो प्लास्टिक जो है वो ईजिली रिएक्ट कर जाता है। नेक्स्ट है कि प्लास्टिक जो है वो मोर एक्सपेंसिव है देन ग्लास, तो ये एक्सपेंसिव है, ये भी इसका एक डिसएडवांटेज है। नेक्स्ट है कि प्लास्टिक के ऊपर लेबल को मतलब एडेशन करने के लिए, लेबल को चिपकाने के लिए एक स्पेशल टाइप का मतलब गम चाहिए होता है, जिसकी हेल्प से प्लास्टिक के ऊपर लेबल चिपके। अगर हम नॉर्मल गम की बात करें तो नॉर्मल गम से जो लेबलिंग नहीं हो सकती प्लास्टिक के ऊपर। तो प्लास्टिक के ऊपर अगर हमने लेबल को एडेशन करवाना है तो उसके लिए हमें स्पेशल टाइप का गम चाहिए। तो ये भी इसके लिए एक क्या है डिसएडवांटेज है कि जो गम का कॉस्ट है वो भी इसमें ऐड हो जाता है। तो इसमें क्या है, special type of gum required, special type of gum required for labelling. तो ये इसके डिसएडवांटेजेस पूरे होते हैं। तो अब हम प्लास्टिक के बात करेंगे कि प्लास्टिक बनता किससे है, कॉम्पोजिशन ऑफ प्लास्टिक। प्लास्टिक की कॉम्पोजिशन कैसे होती है, मतलब प्लास्टिक बनता कैसे है। प्लास्टिक बनता है जब कोई हैवी मॉलिक्यूलर वेट के पॉलीमर्स, दो या दो से ज़्यादा पॉलीमर्स मिलते हैं तो वो प्लास्टिक बनता है। तो प्लास्टिक कभी भी कोई सिंगल पॉलीमर से नहीं बन सकता। प्लास्टिक बनाने के लिए हमेशा दो या दो से ज़्यादा पॉलीमर्स को मिक्स करना पड़ता है, जो कि हैवी मॉलिक्यूलर वेट के पॉलीमर्स होंगे। Polymers are mixed to form plastic. तो पॉलीमर्स कौन से पॉलीमर्स, जो हैवी मॉलिक्यूलर वेट के पॉलीमर्स होंगे उनको मिक्स करके प्लास्टिक बनाया जाएगा। हैवी मॉलिक्यूलर वेट के पॉलीमर्स को मिक्स करके प्लास्टिक बनाया जाता है। पॉलीमर्स कौन कौन से पॉलीमर्स, हम एग्जांपल देखते हैं। हम सिर्फ इसमें नाम नाम पढ़ेंगे, ज़्यादा हमें डिटेल में पॉलीमर्स के बारे में नहीं पढ़ना है, आपके सिलेबस में नहीं है। आपके सिलेबस में सिर्फ शॉर्ट में है कि हमें सिर्फ नेम्स नेम्स पढ़ने हैं पॉलीमर के। तो पॉलीमर कौन से, पॉलीस्टायरीन हो सकता है जिसे हम पॉलीथीन भी बोलते हैं, पॉलीथीन। नेक्स्ट पॉलीमर हो गया पीवीपी, पॉलीविलाइन, पीवीसी भी हो सकता है, पॉलीविलाइन क्लोराइड, पॉलीविलाइन प्रोपाइलीन। तो ये अलग अलग टाइप के पॉलीमर्स हैं जो कि यूज़ होते हैं प्लास्टिक बनाने के लिए। तो इसके बाद हम बात करेंगे प्लास्टिक का क्लासिफिकेशन।
Classification of plastic. Plastic जो है टू टाइप का क्लासिफाइड है। First is thermosetting. Thermosetting plastic. Thermosetting plastic क्या होता है? थर्मोसेटिंग वो प्लास्टिक होता है जो रूम टेम्परेचर पे तो हार्ड होता है, बट जब हम उसे हीट करते हैं तो वो थोड़ा सा मतलब सॉफ्ट हो जाता है, अपनी शेप जो है उसकी थोड़ी बहुत मतलब कि चेंज होती है, बट बिल्कुल मेल्ट नहीं होता। तो ये जो है रूम टेम्परेचर पे थर्मोसेटिंग प्लास्टिक जो है रूम टेम्परेचर पे क्या होता है, हार्ड होता है, हार्ड और ब्रिटल होता है बहुत ज़्यादा। और जब हम इसको हीट करते हैं तो ये हीट होने पर सॉफ्ट हो जाता है, बट ये क्या है, ये फ्लूइड की तरह एकदम मेल्ट नहीं हो जाता, ये अपनी शेप को नहीं बिगड़ने देता, बस थोड़ा बहुत सॉफ्ट हो जाता है और हम फिर इसको सॉफ्ट करके इसकी शेप चेंज कर सकते हैं फोर्स लगाकर, बट ये खुद से मेल्ट नहीं होगा, ये खुद से सिर्फ सॉफ्ट होता है। और दूसरा है कि ये फ्लेक्सिबल भी हो जाता है, सॉफ्ट के साथ फ्लेक्सिबल भी होगा, तो हम इसको फ्लेक्सिबल होते ही इसको चेंज कर सकते हैं दूसरी फॉर्म में या दूसरी शेप में। तो इसका एग्जाम्पल है phenol formaldehyde resins, phenol formaldehyde resins, ये इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट हम बात करें थर्मोप्लास्टिक की। तो दूसरी टाइप का जो क्लासिफिकेशन है वो है थर्मोप्लास्टिक। थर्मोप्लास्टिक क्या होता है? थर्मोप्लास्टिक जो है ये कैसा टाइप का प्लास्टिक है? ये है कि रूम टेम्परेचर पे तो ये क्या होगा, मतलब जब हम इसको रूम टेम्परेचर पे रखेंगे या फिर इसको कूल करेंगे, ठंडा करेंगे, तो ये क्या होगा, ये हार्ड हो जाएगा। बट जब हम इसको हीट देंगे, ये हीट देने पर क्या होगा, बिल्कुल मेल्ट हो जाएगा, मेल्ट टू फ्लूइड, मतलब बिल्कुल ऐसे फ्लूइड जैसा मेल्ट हो जाएगा, फ्लूइड बन जाएगा प्लास्टिक का। और जब हम इसको ठंडा करेंगे, कूल करेंगे, तो ठंडा करने पर ये बिल्कुल हार्ड हो जाएगा। तो इसका जो एग्जाम्पल है वो है नायलॉन। इसका मैं एग्जाम्पल यहाँ ऊपर लिख रही हूँ, इसका एग्जाम्पल है नायलॉन। नायलॉन के अलावा और भी बहुत सारे एग्जाम्पल है, पॉलीस्टायरीन है और पॉलीथाइलिन है। तो ये अलग-अलग टाइप के प्लास्टिक्स हैं जो कि थर्मोप्लास्टिक के एग्जाम्पल हैं। नायलॉन हो गया, पॉलीथीन हो गया, पॉलीस्टायरीन हो गया। और थर्मोसेटिंग जो है वो रूम टेम्परेचर पे हार्ड हो जाता है, बट हीट होने पे वो सॉफ्ट और फ्लेक्सिबल होता है, मेल्ट नहीं होता। ये थर्मोप्लास्टिक जो है ये हीट होने पर मेल्ट हो जाता है, बिल्कुल फ्लूइड बन जाता है, बट कूल करने पर ये दोबारा से हार्ड हो जाता है। तो ये दो टाइप के क्लासिफिकेशन है किसके, प्लास्टिक के। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे मेटल के बारे में। मेटल क्या होते हैं?
मेटल होते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा जो ऑइंटमेंट्स आती हैं, सफ्रोमाइसिन आ गई या फिर कोई भी बेटनोवेट आ गई, तो ये ट्यूब्स के अंदर आती हैं। वो ट्यूब्स किसकी होती हैं? ये होती हैं एल्यूमिनियम की शीट्स होती हैं या फिर स्टेनलेस स्टील की शीट्स होती हैं। ये शीट्स को फोल्ड करके ट्यूब बनाया जाता है। तो ये क्या होती है, ये एक तरह का मेटल होता है। तो वैसे ही हम मेटल यूज़ करते हैं बहुत सारे कंटेनर्स को बनाने के लिए। जैसे ट्यूब हो गई, वैसे बहुत सारे कंटेनर्स भी आते हैं मेटल के। तो मेटल के अंदर हम क्या-क्या यूज़ कर सकते हैं कंटेनर्स बनाने के लिए? टिन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, स्टेनलेस स्टील हो गया। स्टेनलेस स्टील को हम मोस्टली यूज़ करते हैं इक्विपमेंट्स बनाने के लिए और कंटेनर्स भी बनाने के लिए। और इसके अलावा और भी बहुत सारे लेड हो गया। तो ये जो मेटल्स हैं ये यूज़ होते हैं कंटेनर्स बनाने के लिए फार्मास्यूटिकल्स के अंदर। तो अब हम बात करेंगे मेटल के एडवांटेजेस क्या हैं और डिसएडवांटेजेस क्या हैं। फर्स्ट एडवांटेजेस ऑफ मेटल। अब हम एडवांटेजेस की बात करें तो जो मेटल है ये इम्परमिएबल है। मेटल सबसे पहले क्या है, इम्परमिएबल है मॉइस्चर और गैसेस के लिए। मतलब कोई भी इसमें गैसेस या एटमॉस्फेरिक कुछ भी इसमें एंटर नहीं हो सकता, ये इम्परमिएबल है, इम्परमिएबल टू मॉइस्चर और गैसेस। नेक्स्ट इसका एडवांटेज है ये लाइट होता है वेट में, लाइट इन वेट। नेक्स्ट इसका एडवांटेज है ये अनब्रेकेबल होता है, मेटल ब्रेक नहीं होता इजीली, टूटता नहीं है। नेक्स्ट इसका एग्जाम्पल है कि हम जो लेबलिंग करते हैं या लेबल को चिपकाते हैं किसी भी कंटेनर के ऊपर, तो उसके लिए हमें बहुत सारी लेबर चाहिए होती है। मतलब एक तो हो गया कि हमने डायरेक्टली क्या किया, मेटल के ऊपर प्रिंट करवा दिया, तो हमने क्या किया, कंटेनर को फिल करा और हमने डिस्पेंस कर दिया, पैक कर दिया। अब हमें अगर लेबलिंग को चिपकाना है तो हम उसके लिए एक्स्ट्रा हमें लेबर लगानी पड़ेगी, एक्स्ट्रा एडेसिव लेना पड़ेगा, लेबलिंग के लिए हमें एक्स्ट्रा पेपर्स लेने पड़ेंगे जिस पे ऊपर हम प्रिंट करवाएंगे और फिर उस प्रिंट पेपर उसको हम अडे मतलब कोई भी हम गम के साथ उसको एडेशन करवाएंगे, चिपकाएंगे कंटेनर्स पे। बट इस केस में क्या होगा, इस केस में एडवांटेज है कि जो मेटल है डायरेक्टली हम उसी के ऊपर लेबलिंग को प्रिंट करा देते हैं। जो भी लेबलिंग का कंटेंट है डायरेक्टली मेटल के ऊपर प्रिंट हो जाएगा, तो हमें लेबल, लेबल को एक्स्ट्रा बनवा के चिपकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये इसका एक एडवांटेज है कि जो लेबल है वो हम डायरेक्टली प्रिंट करवा सकते हैं मेटल के ऊपर, डायरेक्टली प्रिंटेड ऑन मेटल। मतलब हम कोई सा भी मेटल हो उसके ऊपर हम डायरेक्टली लेबल को प्रिंट करवा सकते हैं, तो ये इसका एडवांटेज है। नेक्स्ट अब हम बात करें इसके डिसएडवांटेजेस की, तो मेटल के डिसएडवांटेजेस हैं कि ये एक्सपेंसिव होता है। मेटल जो है ये एक्सपेंसिव होता है as compare to glass and plastic.
नेक्स्ट हम बात करें इसके डिसएडवांटेज की, तो मेटल जो है वो शेड होता है, मेटल के जो पार्टिकल्स हैं वो मेटल निकल कर मेडिसिन में मिक्स हो सकता है, तो ये भी इसका एक डिसएडवांटेज है। शेड मेटल मतलब मेटल शेड होगा, उतरेंगे उसके पार्टिकल्स और मेडिसिन में मिक्स हो जाएंगे, तो ये इसका एक डिसएडवांटेज है। अब हम लास्ट बात करें तो ये रिएक्ट कर सकता है केमिकल्स के साथ और रिएक्ट कर सकता है किसी भी मेडिसिन के साथ, रिएक्ट विद प्रोडक्ट। हम इसके अंदर कोई भी प्रोडक्ट डालेंगे उसके साथ ये रिएक्ट कर सकता है, तो ये इसके डिसएडवांटेजेस हैं जिसकी वजह से हम मेटल को कम यूज़ करते हैं। अब इसके साथ हमारा मेटल कंप्लीट होता है। अब हमारा लास्ट टॉपिक बचा रबर। अब हम रबर की बात करें तो जो रबर है इससे हम कोई कंटेनर तो बना नहीं सकते और बना मतलब यूज़ भी नहीं होता और बना भी नहीं सकते। तो रबर किस लिए यूज़ होते हैं? क्लोजर्स बनाने के लिए। क्लोजर्स मीन, क्लोजर्स हम क्या आ, मतलब अभी मैंने आपको पहले बताया क्लोजर्स क्या होते हैं, मतलब जो हम कंटेनर बना रहे हैं प्लास्टिक या ग्लास किसी भी मटेरियल के, उसको हम बंद करने के लिए जो उसका कैप बनाएंगे उसे हम बोलते हैं क्लोजर। हम कंटेनर को क्लोज करने के लिए जो भी कैप बनाते हैं उसे हम बोलेंगे क्लोज़र। तो ये जो क्लोज़र है ये अलग-अलग मटेरियल का होता है। तो अब हम हमें सिर्फ रबर के बारे में पढ़ना है, हमें बाकी मटेरियल के बारे में नहीं पढ़ना। हमें रबर के बारे में एडवांटेजेस, आइडियल प्रॉपर्टीज़ पढ़नी है और रबर के कंटेंट पढ़ने हैं। तो रबर का जो कंटेंट है वो है कि ये हमें लेटेक्स से मिलता है प्लांट की। रबर हमें प्लांट की लेटेक्स से मिलता है। अब हमें प्लांट का नाम याद करने की जरूरत नहीं है डिटेल में, इतना नहीं कोई पूछेगा, ना ही हमें पढ़ना है इसके बारे में। तो ये हमें लेटेक्स से मिलेगा और ये रबर जो हमें रॉ रबर मिलता है इसका हम कुछ नहीं कर सकते। अब हमें एक्चुअली इलास्टिक रबर बनाने के लिए इसके अंदर बहुत सारी एक्स्ट्रा एडिटिव्स ऐड करने पड़ेंगे जिससे कि एक इलास्टिक अच्छा रबर बने। तो रब, जो हमें लेटेक्स मिला प्लांट से हमें रॉ रबर मिलेगा, वो बिल्कुल गम सा मटेरियल होता है। अब वो गम से मटेरियल को तो हम डायरेक्टली कंटेनर वो क्लोज़र नहीं बना सकते, ना ही उसको एज अ रबर कहीं पे हम यूज़ कर सकते हैं। उसको हम एक इलास्टिक रबर बनाने के लिए या फिर उस रबर का क्लोज़र बनाने के लिए हमें उसके अंदर बहुत सारे एक्सीपिएंट्स और एडिटिव्स ऐड करने की ज़रूरत होती है। जैसे कि इलास्टिसिटी के लिए हम उसके अंदर ऐड कर सकते हैं इलास्टिक एजेंट, कि उसके अंदर इलास्टिसिटी आए रबर में। इसके अलावा हम कलरिंग एजेंट, रबर को कलर देने के लिए, ठीक है। इसके अलावा हम प्रिजर्वेटिव की वो जो रबर है वो लंबे समय तक प्रिजर्व रहे, ख़राब ना हो। और, और भी इसके अलावा बहुत सारे एडिटिव्स हम इसके अंदर ऐड कर सकते हैं रॉ रबर के अंदर। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी रबर बनाएंगे और फिर उसको हम रबर को यूज़ करेंगे एज अ क्लोज़र। उसको हम डिफरेंट डिफरेंट शेप्स में क्लोज़र की शेप में बनाएंगे जिससे कि वो फिट हो जाए कंटेनर पर। अब हम बात करेंगे लास्ट टॉपिक जो है इस चैप्टर का, वो है ideal properties of rubber. Ideally rubber कैसा होना चाहिए?
Ideal properties of rubber. Rubber ideally कैसा होना चाहिए? जो यहाँ पे हम बात करें सिर्फ क्लोजर के लिए, तो क्लो-, एज अ क्लोजर रबर हमें कैसा चाहिए? सबसे पहले तो बात है कि क्वाइट इलास्टिक होना चाहिए। क्वाइट इलास्टिक मतलब नॉर्मल सा इलास्टिक हो, एकदम बिल्कुल इलास्टिक भी नहीं होना चाहिए कि जो मेडिसिन है वो बाहर ही आ जाए इलास्टिसिटी की वजह से, कंटेनर अच्छे से बंद ना हो, और इतना भी ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए कि वो टूट जाए, रबर क्लोज़र जो है वो टूट जाए, इतना ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और इतना कम भी नहीं होना चाहिए। तो क्वाइट इलास्टिक होना चाहिए। दूसरी इसकी आइडियल प्रॉपर्टी होनी चाहिए कि it should be non toxic, should be non toxic, toxic नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी, क्योंकि लिए हम किस लिए यूज़ कर रहे हैं, हम क्लोज़र बनाने के लिए यूज़ कर रहे हैं फार्मास्यूटिकल्स के। तो फार्मास्यूटिकल्स के अंदर अगर कोई भी हम टॉक्सिक मटेरियल यूज़ कर रहे हैं कोई भी क्लोज़र में, कंटेनर में, तो वो क्या होगा, मेडिसिन को इफेक्ट कर सकता है, तो वो नॉन टॉक्सिक होना चाहिए। नेक्स्ट है कि जो भी हम मेडिसिन उसमें डाल रहे हैं कंटेनर में, उसको एब्जॉर्ब ना करे, तो it should not absorb medicament या फिर कोई भी pharmaceutical product, should not, should not absorb medicament. मतलब कोई भी मेडिसिन हम उसमें डाल रहे हैं कंटेनर में, तो वो जो रबर का क्लोजर है वो उस मेडिकामेंट को, मेडिसिन को एब्जॉर्ब ना करे। अगर एब्जॉर्ब करेगा तो क्या होगा, मेडिसिन की क्वांटिटी कम हो जाएगी और सारी, और थोड़ी बहुत मेडिसिन कंटे-, अ, क्लोजर के रबर के अंदर चली जाएगी, तो वो उसके लिए हमारे लिए ये डिसएडवांटेज हो सकता है। तो ये कैसा होना चाहिए कि मेडिकामेंट को एब्जॉर्ब ना करे। <clears throat> दूसरा कि जो भी, अ, हम इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं मेडिसिन बनाने के लिए या उसके अंदर मेडिसिन डाल रहे हैं कंटेनर में, क्लोज़र में, तो वो क्या है, इंग्रेडिएंट के साथ कंपैटिबल होना चाहिए, कंपैटिबल होना चाहिए रबर। ऐसा ना हो कि, अ, कंटेनर के साथ रिएक्ट कर जाए प्लास्टिक के साथ या ग्लास के साथ, या फिर मेडिसिन के साथ रिएक्ट नहीं करना चाहिए। It should not react with med-, uh, pharmaceutical product, should not react, should not react with product. तो ये इसकी आइडियल प्रॉपर्टीज़ हैं कि रबर कैसा होना चाहिए। रबर क्वाइट इलास्टिक होना चाहिए और नॉन टॉक्सिक होना चाहिए और एब्जॉर्ब ना करे मेडिसिन को, और कोई भी हम इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं तो उसके साथ कंपैटिबल होना चाहिए, और जो भी हम प्रोडक्ट उसके अंदर डाल रहे हैं रबर के क्लोज़र के कंटेनर के अंदर, तो वो उसके साथ रिएक्ट नहीं करना चाहिए। तो ये हैं आइडियल प्रॉपर्टीज़ ऑफ रबर। तो ये हमारा लास्ट टॉपिक ख़त्म होता है रबर की आइडियल प्रॉपर्टीज़ के साथ। हमारा पैकेजिंग ऑफ फार्मास्यूटिकल चैप्टर भी हमारा ख़त्म होता है। Thank you students.